हलो स्टूडेंट्स आज हम करेंगे डारेक्टूरेट ओफ एजुकेशन की वर्कशीट नमबर 162 जिसका सब्जेक्ट है मैट्स और आज देट है पाँच वर्वरी 2021 ये वर्कशीट क्लास वन के बच्चों के लिए है तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की वर्कशीट बच बताओ कितने टुकडे आज शीला दीदी ने रंग बिरंगे टुकडो से सुन्दर सुन्दर पशु पक्षियों की आकरतियां बनाई हैं सोनो को ये आकरतियां बहुत पसंद आई और जब दीदी ने बताया कि ये आकरतियां उन्होंने रंग बिरंगे टुकडो से बनाई ह तो सोनु उन आकरतियों में टुकड़े गिनने लगा। चलिए, हर आकरती में लगे टुकड़ों की संख्या पता लगाने में सोनु की मदद करते हैं। तो बच्चो आचीरा दीदी ने क्या बनाया है रंग बिरंगे टुकडों से सुन्दर सुन्दर पशु पक्षियों की आकरतिया जो सोनू को बहुत अच्छी लगी है और जब दीदी ने उसे ये बताया कि ये उन्होंने किस से बनाया है रंग बिरंगे टुकडों से बनाया ह तो सोनू ने सोचा क्यों आकृतियों के टुकड़े गिनने चाहिए तो चलिए अब हम हर आकृति में लगे टुकडों की संख्या पता लगाने में सोनू की मदद करते हैं तो देखिए बच्चों ये है पहली आकरती और आप देख सकते हैं ये पहली आकरती किस की तरह लग रही है बिल्कुल एक बिल्ली की तरह क्याट की तरह ठीक है तो चलिए इसमें जो ये रंग बिरंगे टुकड़े हैं इनको गिनते हैं तो बिल्ली यानि की क्याट बनाने के लिए उन्होंने कितने रंग बिरंगे टुकड़ों का इस्तिमाल किया है साथ टुकड़ों का ठीक है बच्चों आईए इसमें एक बार दुबारा से गिनते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो चलिए अब हम देखते हैं अगली आकरती तो अगली आकरती किसकी है बच्चों अगली आकरती है एक जिराफ की ठीक है तो चलिए अब हम इसमें लगे हुए रंग बिरंगे टुकड़ों को गिनते हैं 14, 15 तो जिराफ को बनाने के लिए कितने रंग बिरंगे टुकड़ों को इस्तिमाल किया गया है 15 तो हम यहाँ पर लिख देंगे 15 ठीक है बच्चों ठीक इसी तरह से जो अगली आकरती है जो की एक बतक यानिकी डक की है उसे बनाने के लिए कितने टुकड़ों का इस्तिमाल किया है आईए देखते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस तो डक की आकरती बनाने के लिए दस टुकड़ों का इस्तिमाल किया है ठीक है तो हम यहाँ पर लिख देंगे बच्चो दस बच्चो अब आपको ऐसे ही कच्छवा यानिकी टॉटॉइज इल्ली यानिकी कैटरपिलर और कुत्ता यानिकी डॉग इनकी आकरतियां बनाने में कितने रंग बिरंगी टुकड़ों को गिन लेंगे तो उसके बाद आपको जैसे कि क्या बता सकते हैं सबसे कम टुकड़े किस आकरती को बनाने में लगे हैं तो बच्चो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा जितनी भी आकरतियां बनी हैं उसमें जो रंग बिरंगी टुकड़े लगे हैं उनकी संख्या को गिन कर लिखना होगा औ ऐसी कौन सी आकृती है जिसे बनाने में सबसे कम टुकड़े लगे हैं ठीक है और उस आकृती का नाम आप यहाँ पर लिख देंगे अगला देखते हैं सबसे ज़्यादा टुकड़े किस आकृती में लगे और इसी तरह से आपको सारी आकृतियों को देखकर यह बताना है कि ऐसी कौन सी आकृती है जिसको बनाने में सबसे ज़्यादा रंग बिरंगे टुकड़े लगे तो जिसकी संख्या सबसे ज़्यादा होगी उसका नाम आप यहाँ पर लिखेंगे अगला देखते हैं किन दो आकृतियों को बनाने में बराबर टुकड़े लगे हैं बच्चो जब आप जो नीचे दी गई तीन आकृतियों को भी गिन लेंगे जो उसमें टुकड़े लगे हैं तो उसके बाद आपको ये बताना है कि ऐसी कौन सी दो आकृतियां हैं जिसको बनाने में बराबर टुकड़े लगे हैं तो इन सभी आकृतियों में दो आकृतियां ऐसी हैं जिनको बनाने में बराबर रंग विरंगे टुकडे लगे हैं, ठीक है, तो जब आप उनकी संख्या को लिखेंगे, उसके बाद आप देखकर यहां पर बताएंगे कि ऐसी कौन सी दो आकरतिया हैं और उनका नाम आप यहां लिख देंगे, ठीक है, तो यह आपको खुद से कर करना होगा बच्चों, यह बहुत ही आसान है, इसके बाद इस कारेपत्रिका के अभ्यास के लिए अपनी गणत अभ्यास पुस्तिका में से पेज नंबर 59 & 60 को भी करना है, ओके बच्चों तो इसे भी आप जरूर कीजिएगा, इसी के साथ आपकी आज की वरक्षीट कम्प होती है,